इस डिजिटल युग में भी जो वर्तमान दौर गुजर रहा है, यह डिजिटली दौर कहा जा रहा है। लेकिन जब man ki baat हो रही थी प्रधानमंत्री मोदी की पिछले दिनों, जिस man ki baat में उन्होंने GARHWA के हिरामन कोरवा का जिक्र किया था, उस हिरामन कोरवा ने अपने उस मन की बात को नहीं सुना था, कारण कि उनके पास एक एंड्रॉयड मोबाइल नहीं था, यानी बड़ा मोबाइल नहीं था। कोई दूसरा कोई कहा, कोई दूसरा कोई उन्हें दिखाया, तब जा कर के उन्होंने उस बात को देखा था। लेकिन अब वह डिजिटल हो जाएंगे। कैसे, हम आई उन्हीं से रूबरू होते हैं। कैसे, क्यों नहीं देख पाए थे आप?
क्योंकि यहाँ पर हमारे पास आर्थिक तंगी के चलते मेरा मोबाइल नहीं एंड्रॉयड था, और दूसरी बात है कि यहाँ पर नेटवर्क पकड़ता ही नहीं है। अगर किसी आदमी को बात करना पड़ता है तो वह टोंगरा में किसी एक स्थान जहाँ नेटवर्क आता है वहाँ पर जाना पड़ता है। बहुत संकट से लोग यहाँ पर गुजर बसर कर रहे हैं, जो कि हमारे भारत देश माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा या हमारा देश डिजिटल इंडिया के नाम आता है कि वहाँ लोग हर सुविधा मिले, लेकिन यहाँ पर असुविधा की खेत है कि जो हम लोग यहाँ के जनता बहुत तरह से परेशान है और अपनी बातों को दूसरे जगह बताने में या किसी तरह की देखने में बहुत हम लोग को यहाँ से परेशानी का सामना करना पड़ता है। यह मैं साफ मैं आग्रह करता हूँ कि यह डिजिटल इंडिया के तहत यहाँ पर नेटवर्क की भी व्यवस्था कराया जाए।
अब आज से आप जुड़ गए, कैसे जुड़े, कैसे मोबाइल उपलब्ध हुआ आपको?
मोबाइल उपलब्ध हुआ ये जेएमएम GARHWA जिला के कमेटी और रांका प्रखंड के कमेटी, झारखंड मंत्री जो पेयजल mithlesh ठाकुर जी के द्वारा मुझे एक मोबाइल दिया गया, जिससे मैं उस जहाँ पर नेटवर्क आता है उस जगह पर जाकर के मैं अपने मन की बातों और देश विदेश को समाचार न्यूज़ या जो भी समस्याएं हैं मैं मोबाइल से अवगत ले सकता हूं और देख सकता हूं। इस तरह से मैं लोगों को साथ में अपने बात को जो देखेंगे डिजिटल इंडिया के माध्यम से मैं दूसरों को पास शेयर करूंगा, बताऊंगा, जानकारी दूंगा।
हमारे साथ जेएमएम के लोग भी हैं, जिलाध्यक्ष भी हैं। क्या मंत्री जी ने क्या कहा आप लोगों को यहाँ आने के लिए और क्या क्या सुविधा दी गई इनको आज?
मंत्री जी हम लोग से पूछे कि आप हिरामन जी कोरवा जो हैं उनके गांव में जाएं और सबसे पहले उनको आप मोबाइल एक दे करके उनको दुनिया से जोड़ने का काम करें, अच्छा मोबाइल दीजिए और जो उस गांव में जो कमी हो उस गांव का कलेक्शन जो समस्या उसका कलेक्ट करें और जो हो सकेगा उसको त्वरित कार्रवाई भी उस पर करेंगे। तो इनसे पूछने के बाद पता चला कि पानी पीने का बहुत स्वच्छ पानी नहीं पी पा रहे हैं, डैम से पानी ला करके पीते हैं। तो हम लोगों ने त्वरित कार्रवाई करते हुए एक चंपाकल का व्यवस्था की है, जो कल इनके यहाँ वह चंपाकल गड़ जाएगा और परसों से पानी शुद्ध पानी पीने लगेंगे। रोड का व्यथा इन्होंने सुनाया, तो रोड एक्चुअली इनका वन विभाग में पड़ता है तो वीडियो भी हमारे साथ आए हैं, वीडियो को हम लोगों ने निर्देश दिया है कि आप जितना जल्द हो सके डीएफओ से, वन विभाग से आप एनओसी लेकर के आवें। जिस दिन आप एनओसी लेकर के आएंगे उसके दूसरे दिन से यहाँ आने के लिए रोड भी बनवाने का काम युद्ध स्तर पर चालू करने का काम करेंगे। इन्होंने एक बात और कहा कि हमारे यहाँ कुछ लोगों को कंबल नहीं मिल पाया है। हमने इनको बताया कि कितने लोगों को कंबल नहीं मिला है, आप उसका लिस्ट दीजिए। इन्होंने लिस्ट देने का काम किया, बीडीओ को निर्देश दिए, अभी इनको कंबल भी दिलवाने का काम इस गांव के लोगों को लिए किया है। और जो इनका समस्या होगा उस समस्या को भी आदरणीय मंत्री जी के संज्ञान में है। जैसे जैसे होगा इस गांव के पूरे समस्या से हम लोग निजात दिलाने का काम करेंगे।
हिरामन कोरवा का परिवार के साथ साथ गांव, पूरा गांव बदहाल है, क्या पहल हो रही है मंत्री की तरफ से?
पहल तो हो चुकी है, इसलिए कि man ki baat के बाद बहुत सारे भारतीय जनता पार्टी के नेता लोग भी आए और आने के बाद जो भी किए हमें नहीं पता है, लेकिन आज हम जब आए हैं तो इनकी जो भी मूलभूत सुविधा थी, अगर वो आए थे तो आ, कर देना चाहिए था, लेकिन आने के बाद हमें पता चला कि पूरे गांव में पेयजल की सबसे बड़ी समस्या थी। तो हम लोगों ने माननीय मंत्री जी से संपर्क किया और तत्काल बोरिंग गाड़ी से बात हो गई है। कल हो सकता है कि पानी का पेयजल की व्यवस्था रात्रि तक हो जाएगी, पूरे गांव को इसका लाभ मिलेगा। दूसरा सबसे बड़ा समस्या था हिरामन जी का कि जी man ki baat में इन्हें को पूरे हिंदुस्तान के लोगों ने सुना, लेकिन जिनकी चर्चा चली थी अफसोस था कि उन्होंने नहीं सुन पाया कि उनके पास इंटरनेट से जुड़ने वाला कोई माध्यम नहीं था। इनको जब जानकारी हुई तो लाइव तो नहीं देख पाए, लेकिन ब्रॉडकास्टिंग दोबारा देखे गांव में जाकर। इसको देखते हुए माननीय मंत्री जी ने एक पहल की है कि उनको एक एंड्रॉयड मोबाइल दी है, जिसके माध्यम से इनको निवेदन किया है कि आप अपनी भाषा को इंटरनेट के माध्यम से पूरे विश्व में भेजा जाए, जिसके लिए अभी तत्काल एक मोबाइल दिया गया है। शिक्षा के लिए बोला गया इनके तरफ से कि हम अपने जीवन में अगर थोड़ा सा भी आप लोगों की तरह माननीय मंत्री जी की तरह तत्परता रहती तो शायद हम भी पढ़ लेते, लेकिन इनको आप विचार था कि हमारे समाज के लोगों को पढ़ाई के लिए बहुत दूर जाना पड़ता है, दुर्गम रास्तों को पार करके, जिसके चलते हम लोग पढ़ाई कम नहीं कर पा रहे हैं। तो इनका विचार था कि हमारे गांव में छः वर्ग तक का क्लास है, अगर इसको आठ क्लास तक कर दिया जाए तो हम लोग बच्चे लोग कम से कम माध्यमिक स्तर पर पढ़ाई कर लेंगे। जिसके लिए बीडीओ साहब से और हमारे जिला कमेटी का एक बैठक हुई, जिसमें तय किया गया कि तत्काल इनका आवेदन बीडीओ साहब शिक्षा विभाग भेजेंगे और इसको उत्क्रमित करते हुए आठ वर्ग तक इनके गांव में ही जो स्कूल है उसको कर लेंगे। तीसरा समस्या था इनका कि कंबल बहुत सारे लोगों को नहीं मिला था, तो हम लोगों ने एक बीडीओ साहब के माध्यम से इनको कंबल मुहैया करा दी गया। इन्हीं को बोल दिया गया कि अपने स्तर से जिनको ज़रूरत हो उनको कंबल दे दिया जाए। तो इस तरह की बहुत सारी समस्या इनके पास आई। भूमि पट्टा का आया वन विभाग का, तो चूँकि यह पूरा गांव वन विभाग का है, बीडीओ साहब को निर्देशित किया गया जिला अध्यक्ष तनवीर आलम जी की तरफ से कि आप तुरंत तत्काल आप इनका जो आवेदन है उनको वन विभाग के अफसर के पास भेजें और एनओसी जैसे ही मिलेगा, इनको भूमि पट्टा का प्रक्रिया तुरंत हो जाएगा। सड़क का भी वही है, वन विभाग का रास्ता है, बिना वन विभाग के एनओसी के नहीं मिलेगा। तो इसका भी क्राइटेरिया शुरू हो गया है, वन विभाग के सारे पदाधिकारियों के साथ बैठक की जाएगी और इनकी जो भी गांव की, सिर्फ इनका नहीं है, अब इनके पूरे गांव के सौंदर्यीकरण की जाएगी, क्योंकि यह गांव प्रकृति की गोद में है। और जब आज मैं आया तो देखा कि यह गांव सबसे खूबसूरत गांव बन सकता है। माननीय मंत्री जी का अगला दौरा जब होगा तो हम लोग यहाँ लाएंगे उनको और कोशिश करेंगे कि संस्कृति और पर्यटन मंत्रालय की तरफ से इस गांव को कुछ मदद किया जाए।
यहाँ आप हिरामन से भी रूबरू हुए, आप उनकी पत्नी से भी वाकिफ़ हुए, बात भी की कि आप क्या लगा, किस स्थिति से गुजर रहा है इनका परिवार, आप किस तरह मंत्री जी द्वारा पहल की जा रही है?
सुदूरवर्ती क्षेत्र में जिस तरह का बौद्धिकता हिरामन जी का है और जिस तरह से उन्होंने अपने आदिम जनजाति के भाषा को संरक्षित करने के लिए प्रयास किया है, वो काफ़ी सराहनीय है। और धन्यवाद देना चाहता हूँ मीडिया बंधु का, जिनके माध्यम से ही इनको आज प्रकाश में लाया गया है। आज माननीय मंत्री जी के निर्देश पर आदरणीय जिला अध्यक्ष के अगुवाई में हमारी जिला कमेटी और विधायक प्रतिनिधि के आ, साथ हम लोग यहाँ पहुँचे हुए हैं, ताकि जो भी इनकी मूलभूत सुविधा समस्या है उसको दूर कर सकें। अभी हम लोग जब इनके यहाँ आए तो हमारे बाकी लोगों ने आपको बताया कि हम लोगों ने इनकी किस तरह से मदद की है। और सबसे देखने की चीज़ है कि इनकी पत्नी के द्वारा स्वयं चटाई बनाया जा रहा है। जब मैंने पूछा कि भाभी इस चटाई, तो बोले कि चटाई हम लोग बनाते हैं और इसको बेचते हैं, उससे हम लोग का जीव जीविकोपार्जन होता है। तो देखा जाए तो एक अच्छे से मशीन से बनाया हुआ चटाई इस हाथ हाथ से बनाया हुआ चटाई के सामने फेल है। तो इनको अगर सुविधा दी जाएगी, इनको अगर अवसर दिया जाएगा, तो जिस जगह पर ये गांव है उस गांव को पर्यटन के साथ साथ चूँकि जंगल के बीच में है तो बाकी चीज़ों में भी इसको बहुत अच्छे से विकसित किया जा सकता है। और माननीय जिलाध्यक्ष जी से भी हमने ये आग्रह किया है कि आपके नेतृत्व में माननीय मंत्री जी के सहयोग से उनके सारी सुविधाओं का प्रयोग करते हुए इस गांव को हम लोग विकसित करने का काम करें। यहाँ के बच्चों को अच्छी शिक्षा और यहाँ के लोगों को अच्छी व्यवस्था देने का हम लोग पूरा प्रयास करेंगे।
man ki baat में आने के करीब आने वाले हिरामन जी सुविधा से कोसों दूर थे, लेकिन अब वो सुविधा से युक्त होंगे। मंत्री मिथिलेश ठाकुर द्वारा पहल किया गया है। आज उनके जिला कमेटी के सभी लोग यहाँ पहुँचे हैं, जिनके द्वारा बड़े मोबाइल के साथ साथ सारी सुविधाएं दी जा रही हैं। तो अब तक कहा जाए कि man ki baat में आने वाले हिरामन अब आगे भी सुविधा युक्त होंगे। आशुतोष रंजन, BINDASH News, GARHWA.